उज्जैन में चाइना डोर से गला कटने से 20 वर्षीय नेहा की मौत के बाद जिला प्रशासन को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कड़ी कार्रवाई के निर्देश दिए थे, जिस पर आज सुबह शहर के तोपखाना क्षेत्र में और शास्त्री नगर में चाइना डोर बेचने वालों पर कार्रवाई करते हुए मकान व दुकानों को ध्वस्त किया था। जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन और नगर निगम की टीम ने मिलकर संयुक्त कार्रवाई की। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उज्जैन में हुई चाइना डोर से गला कटने के बाद मौत पर सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए थे, जिसके बाद उज्जैन पुलिस ने चाइना डोर बेचने वाले आरोपियों पर पूर्व में अलग अलग स्थानों पर एक सौ अट्ठासी के तहत प्रकरण दर्ज किए थे। इन्हीं लोगों के मकान और दुकानों को ध्वस्त किया जा रहा है। प्रशासन ने दो अन्य जगहों पर भी कार्रवाई की है।
संक्रांति पर्व को बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है, परंतु एक ऐसी घटना कल सामने आई है जिसमें चाइना डोर से एक युवती की जान चली गई। उसी को लेकर शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट भी किया था और जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन की संयुक्त टीम ने आज मकान ध्वस्त करने का काम किया है। जिन लोगों से पूर्व में कार्रवाई की गई थी, जिनके पास से चाइना डोर जब्त की गई थी, उनके खिलाफ एक सौ अट्ठासी की कार्रवाई करने के साथ ही उनके मकान भी ध्वस्त किए गए हैं। आज तोपखाना में पहला मकान तोड़ा गया था, अब्दुल वहाब का चुलबुल पतंग सेंटर उसकी दुकान का नाम था और उसके खिलाफ भी एक सौ अट्ठासी की कार्रवाई के साथ में मकान भी ध्वस्त किया गया। बता दें कि दूसरा मकान जो है शास्त्री नगर में तोड़ा गया है और तीसरा मजहर के बारे में तोड़ा जा रहा है। अब देखना होगा जिला प्रशासन इन पर किस तरह से नकेल कसता है।
लगातार गुंडा माफियाओं के विरुद्ध जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन द्वारा संयुक्त कार्रवाइयाँ सख्ती से की जा रही है। चाइना डोर बेचने वाले के विरुद्ध भी सख्ती से कार्रवाई की गई है, जिसमें आज तीन कार्रवाई अवैध निर्माण पर नगर निगम द्वारा, जिला पुलिस द्वारा संयुक्त रूप से की गई है, जिसमें सबसे पहले तोपखाना उपकेश्वर चौराहे के पास अब्दुल वहाब के घर की गई, पतंग सेंटर पे की गई, चुलबुल पतंग सेंटर पर, जहां पर 25 चक्रे चाइना डोर जब्त की गई थी। दूसरी कार्रवाई विजय शास्त्री नगर पर की गई है, जो कि नील गंगा थाना क्षेत्र में आता है। इसी प्रकार तीसरी कार्रवाई ऋतिक मजहर का वाड़ा पर की गई है, जिस पर 50 चक्रे चाइना डोर के प्राप्त हुए थे। पुलिस प्रशासन, जिला प्रशासन द्वारा सख्ती से कार्रवाई की जा रही है और गुंडे माफियों का अभियान के जारी रखते हुए जो भी संदिग्ध गतिविधियों में पाया जाएगा उसके विरुद्ध सख्ती से कार्रवाई की जाएगी। लगातार नाम वेरीफाई किए जा रहे हैं, चिन्हित किए जा रहे हैं और जिनके भी नगर निगम द्वारा अवैध मकान चिन्हित किए जाएंगे उसमें नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।
शहर में अधिक मात्रा में चाइना डोर बेचने वाले होलसेलर पर व्यापारी ने कार्रवाई की मांग की। महाकाल थाने के तोपखाना क्षेत्र के दुकान संचालक का कहना है कि हम लोग तेलीवाड़ा चौराहे से नरेंद्र जैन और विक्रांत जैन से चाइना डोर खरीदते हैं, उन पर कार्रवाई नहीं की जाती है। हम जैसे छोटे व्यापारियों पर ही कार्रवाई की जा रही है।
आज सुबह नोटिस मिला था और हमें टाइम भी नहीं दिया गया, मोहलत भी नहीं दी, नहीं एकदम मकान तोड़ दिया हमारा।
मैंने सब बता दिया था पुलिस को कहाँ से लाया, कहाँ से नहीं लाया। इंदौर इंदौर का ही पता दिया था, नरेन वाला है तेलीवाड़े पर उसका ही पता दिया था। नरेन नरेन वाले यहाँ कुछ कार्रवाई नहीं की, वो आया था थाने पे, उनने किसी को किसी को किसी को फ़ोन लगाया, उसको छोड़ दिया गया और हमारे ऊपर कार्रवाई की गई।
शहर में ऐसे कितने लोग हैं जो सप्लाई करते हैं?
ए शहर में सबसे बड़ा व्यापारी नरेन वाला है, नरेन स्टोर तेलीवाड़े पे दुकान है, नरेन स्टोर। और उसके संचालक का नाम है, उसके लड़के, वो लड़का जो है उसका नाम है विक्रांत जैन।
अपन कितने समय से बेचते चाइना?
अपन ने तो इस बार अपना ऊपर केस बनाया था, अपन ने बंद कर दी थी। वो तो जब से चल रही जब से ही बेच रही है। अभी तो शहर में वही है भी जो जो पकड़ा रहा है वो है, अब अपन आप कैसे बोल सकते हैं।
प्रशासन की इस कार्रवाई से चाइना डोर बेचने वालों के विरुद्ध एक कड़ा संदेश जरूर गया है। उज्जैन से Mradubhashi के लिए अमृत बैंडवाल की रिपोर्ट। वीडियो को लाइक और शेयर करें। Mradubhashi से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।